आपके पास सर कुछ न्यूज़ क्लिपिंग भी है जो कि देखना चाहेंगे?
हाँ जी जी, मैं आपको दिखा दूँगा।
जी जी।
आइए आइए।
और ज़रा वो वीडियो भी ज़रा दिखाएंगे जो कि क्या कहता है जिसमें कि वो आपके यहाँ से बाढ़ का ये भयावहता जो है वो भी देखना चाह रहे हैं, दर्शक देखना चाह रहे हैं।
गाड़ी वाला, गाड़ी वाला, गाड़ी वाला ना।
हाँ जी, वो जो आपके यहाँ पानी आया था। जी,
जी जी।
दिखाते जाइए, बोलते जाइए।
हाँ, ये देखा जाए कि किस तरह से पानी जब एंटर किया था घर में, तो गाड़ी में पानी जो है किस तरह से कैंपस में भरता गया, भरता गया, और ये जो है सो धीरे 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 पूरा जो है कैंपस भर गया।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और भरने के बाद धीरे धीरे करके ये गाड़ी में पानी घुसता चला गया, घुसता चला गया, गाड़ी को डैमेज करता गया।
हम्म।
और अंत में जो ये 28 तारीख का है।
किस तारीख को पानी आया था? जी।
जी जी।
हम्म।
और ये बारिश का पानी इतना बढ़ गया कि धीरे धीरे करके ये पूरा कैंपस भर गया।
हम्म। हम्म।
और भरने के बाद जो है ये मेरे घर के अंदर ये देखिए, ये पानी का प्रवेश, एंट्री हो गया पानी का, और सारे घर में जो है पानी भर गया, सारे घर में पानी भर गया।
हम्म। मतलब एंट्री हो गया। जी। हम्म।
और हम लोग जो है इस पानी को देख के परेशान हो गए। अब संभालना मुश्किल हो गया। धीरे धीरे नीचे के लेवल में जितने भी सामान थे सबको हटाना पड़ा।
ये जो आपके यहाँ जो ये लगभग 2 सप्ताह तक पानी लगा रहा, इस कारण से परेशान थे, क्या परेशानियाँ हुई आपको?
सर, परेशानी तो सबसे ज़्यादा हुई पानी का।
जी।
पानी का परेशानी इसलिए हुआ कि एक तो बिजली नहीं थी, 4 दिन तक बिजली, बिना बिजली के हम लोग रहे।
हम्म। हम्म।
उसके अलावे चूँकि पानी का जो मोटर है जिससे पानी हम लोग लिफ्ट करते हैं, वो पानी में समर्थ हो गया था और बिजली में खराबी आ गई, बिजली काट भी दिया गया था।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो बिजली के नहीं रहने के कारण और पानी का समस्या हम लोगों को झेलना पड़ा।
हम्म।
जो टंकी में पानी पहले से एक्युमुलेटेड था उसी से काम चला किसी तरह से, 3-4 रोज़ तो चला, बाकी दिन के लिए हमको परेशानी हुई।
हम्म। मतलब पीने का पानी की बहुत समस्या।
और पीने का पानी का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया, क्योंकि हम लोग कहीं बाहर जा नहीं सकते थे, बिजली घर में थी नहीं, एक्वागार्ड से हम लोग पानी ले नहीं सकते थे।
जी। हम्म। हम्म।
जो पहले से पानी स्टोर था उसी से पीने का पानी जो है थोड़ा कम कम करके हम लोग पीते थे ताकि पानी बचा रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाद में चूँकि कैंपस में छाती भर पानी भरा हुआ था तो कोई बाहर जा भी नहीं पाता था और बाहर से आना भी मुश्किल था क्योंकि गेट में ताला बंद था और उस खोलना भी संभव नहीं हो रहा था क्योंकि सब पानी में डूबा हुआ था।
हम्म। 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 हम्म।
तो 4-5 दिन के बाद जो है थोड़ा सा पानी कम हुआ है, तो हमारे एक पड़ोसी हैं जो कि किसी तरह से जा कर के गेट पर खड़ा होते थे, और कुछ जो पानी बाहर से जो संस्थाएं हैं जो पीने का पानी मुहैया करा रही थी, उनके द्वारा दिए गए पानी से हम लोगों ने एक हफ्ता काम चला है, 8-10 दिन तो यही स्थिति बनी रही।
हम्म। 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 हम्म।
और बिजली जब पानी थोड़ा सा कम हुआ तो 3 दिन के बाद बिजली आई है।
हम्म।
और उसके बाद हमारा तो खैर घर का बिजली ही ख़राब हो गया था और मोटर चूँकि नीचे था इसलिए हम लोग कुछ कर नहीं पा रहे थे।
हम्म।
तो बिजली आने के बाद जा कर के फिर वो पंप का रिपेयर हुआ है और तब जाके पानी रिस्टोर हुआ है। इन the mean while जो है धीरे धीरे पानी भी कुछ घटा है और घटने के बाद जो है थोड़ा सा नॉर्मल सी आया ताकि हम लोग थोड़े से पानी में बाहर निकल पाए किसी तरह से, गंदे पानी में ही, लेकिन हाँ निकलने लायक हो गया था चूँकि वो पानी थोड़ा सा रिसीव किया।
अभी मच्छर का भी प्रकोप है।
मच्छर का प्रकोप बहुत ज़्यादा था उस समय, हम लोग बहुत भयावह स्थिति में थे कि मच्छर किस तरह से काट लेगा।
जी।
डेंगू फैला हुआ था, गंदा पानी था, चारों तरफ वही गंदगी का अंबार लगा हुआ था।
हम्म।
तो हम लोग ऊपर चले गए थे और 3-4 दिन जाके वहाँ फ्लोर में ही सोते थे और ताकि मच्छर से थोड़ा जान बचे।
जी। हम्म। हम्म।
और ये जो पानी लग गया था घर के अंदर वो रहने लायक तो था नहीं, तो सब गंदगी से भर गया था पानी, नाले का पानी था, कोई बारिश की पानी थी नहीं, तो उसके वजह से भी बड़ी परेशानी हुई।
जी। हम्म। हम्म। न्यूज़ क्लिपिंग जरा दिखाएंगे कुछ। आपने पहले भी इसके बारे में बोला था कि जो बदहाली है यहाँ का नगर निगम का और ये जल जमाव की समस्या, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, लोग सोए रहे और लेकिन अब जागे हैं।
जी जी, न्यूज़, हाँ जी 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 जी, हाँ जी जी। आप देखा जाए ना कि ये 2014 की भी यही स्थिति थी और यहाँ भी वही 4 फुट पानी लगा हुआ था।
जी। हम्म। हम्म।
तो उस समय 4 फुट पानी था तो लोगों को ये परेशानी नहीं थी कि अब घर में पानी घुस गया है या कोई इस तरह की बात हुई है कि जान पर एकदम से बनाया।
हम्म। हम्म।
इस बार का बारिश और उस समय का बारिश में फ़र्क था। तो ये स्थिति लगातार जो है ये पहले से चली आ रही है।
हम्म। जी, और कुछ आपके पास है वो भी?
हाँ जी जी, ये 4 फुट पानी ये उस समय का है।
हाँ। हम्म।
ये देखा जाए आपदा के लिए हम भी जिम्मेदार, इसमें भी यही हाल है कि ये जो है इसमें मेरा कमेंट छपा था यहाँ पर कि 1 नंबर रोड की स्थिति जो है पुरानी जस का तस वैसा ही है, कोई इसमें सुधार होने का कुछ अभी तक प्रक्रिया हुआ नहीं।
हम्म। जी। हम्म। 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 नहीं है, और कुछ है? हम्म।
और ये देखिए कि यहाँ पर यहाँ भी वही हाल है, किस काम के हैं नाले, जो नाले बने थे उसका कोई सफाई भी नहीं बना है।
हम्म। और एक टेढ़ा नाला, वो एक मुख्यमंत्री ऊपर वाला।
हाँ, एक मुख्यमंत्री योजना में एक नाला बनाया गया, वो भी टेढ़ा, और ये टेढ़ा बनाया गया जो कि एकदम सुपरफिशियल नाला था।
जी हाँ। जी। टेढ़ा।
वो नाला जो है नीचे में विश्वास बोर्ड का 12 फीट का ड्रिंकिंग वाटर का पाइप है, उसके ऊपर ये नाला कंस्ट्रक्ट कर दिया गया।
जी। हम्म। हम्म। ये कब का ये न्यूज़ है?
ये जो है ये दैनिक भास्कर का न्यूज़ है और ये 7/8/2014 के अखबार में ये है।
14 का है।
जी जी, 14 का अखबार।
मतलब कि 14 में भी ये, मतलब कि लोगों को आगाह किया गया सरकार को, लेकिन कोई असर नहीं पड़ा।
हाँ, कोई असर नहीं हुआ। और नतीजा आप देख रहे हैं कि इस बार का एकदम से भयावह स्थिति हो गई।
हम्म। Adv BK Sinha ji, एक सवाल है। अभी सुनते हैं सरकार ये के खिलाफ जो है वो जो अभी जल जमा हुआ है, लोग जो परेशान हुए, बहुत लोग कुछ लोग मारे भी गए हैं और बहुत लोगों का लाखों रुपए की संपत्ति जो है, मतलब पूरे राजधानी में अरबों रुपए की संपत्ति बर्बाद हुई है। तो PIL भी कुछ लोगों ने किया है, वकील लोगों ने भी।
जी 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 जी। तो इसमें क्या है सर कि ऐसा है कि ये Rajendra Nagar की स्थिति तो आज पिछले 40 वर्षों से, चूँकि हम खुद यहाँ Rajendra Nagar में रहते हैं,
थोड़ा संक्षेप में ही, संक्षेप में। हाँ जी।
हाँ, तो ये देख रहे हैं कि ये स्थिति उसी तरह से अभी बनती जा रही है।
जी।
और इस साल जो एक्युमुलेटेड वाटर हुआ, जल जमाव हुआ, उसके चलते अरबों खरबों का नुकसान हुआ, क्योंकि पूरा Rajendra Nagar पानी में डूब गया।
हम्म। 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 हम्म।
6 फीट पानी, कई इलाकों में 6-6 फीट पानी घरों में घुस गया।
हम्म। हम्म।
नतीजा हुआ कि सारे घर का जो भी सामान था, जो आदमी रहने के लिए होता है, बेड हो, फर्नीचर हो, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट हो, जो भी हो, किताबें हो, कापियाँ हो, जो भी हैं, रिसर्च पेपर्स हो, अच्छी किताबें हों, ये सब जो है नुकसान हुआ पूरा पूरा। गाड़ी तो सबका डूब गया, करीब 1000 गाड़ी तो सिर्फ Rajendra Nagar का रिपोर्ट हो रहा है कि 1000 गाड़ी तकरीबन पानी में डूब गया।
हम्म। हम्म।
और टू व्हीलर्स का तो कोई संख्या का अभी ज्ञान नहीं है, वो भी 4-5 हज़ार से ऊपर है।
हम्म। हम्म।
तो ये भयावह स्थिति उत्पन्न हुई जल जमाव की वजह से, जो कभी किसी ने सोचा नहीं था।
हम्म। हम्म।
लाइफ का भी नुकसान हुआ है, कई लोग उनकी जान चली गई है।
हम्म। हम्म।
और इसमें अब देखिए विडंबना ये है कि हमारे हाई कोर्ट के एक सिटिंग जज थे, एक्टिंग जज थे वो समय, उन्होंने एक जल जमाव के खिलाफ PIL में ऑर्डर किया था।
हम्म।
उनके पिताजी सुप्रीम कोर्ट के जज हुए थे, 6 नंबर रोड में लोग रहते थे।
हम्म। हम्म।
इनको रेस्क्यू करना पड़ा इस जल जमाव के मध्य में।
हम्म। जी।
पिताजी को कंधे पर लेकर के और कुछ लोगों ने सहारा देके उनको रेस्क्यू किया। ये टाइम्स ऑफ इंडिया में भी आया, सारे मीडिया में आया। और इसके चलते जो है कितना हुआ, एक हमारे एडवोकेट जो सिविल कोर्ट के थे, उनको हार्ट अटैक हो गया था, उनको 2 घंटे तक कोई रेस्क्यू नहीं मिला, नतीजा हुआ कि उनका डेथ हो गया। तो ऐसे बहुत कई, एक लड़का भी मर गया सुना है। तो कई लोगों का ऐसा लाइफ का भी लॉस हुआ है, प्रॉपर्टी का लॉस हुआ है। और ये जो मेंटल ट्रॉमा जो हुआ है इस जल जमाव की वजह से, और जो आदमी घर में कैद होकर रह गया, जो बाहर भी नहीं जा सकता, अंदर भी नहीं आ सकता, पानी पीने का नहीं है, खाने को कुछ नहीं है, और ये जो स्थिति उत्पन्न हुई वो भी 10 दिनों तक, ये इसका जो ट्रॉमा जो इफेक्ट हुआ है, उससे अभी तक हम लोग बाहर नहीं निकल पाए।
हम्म। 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 बहुत सारे मवेशी भी, गाय भी मारी गई हैं, जानवर भी बहुत मरे हैं Rajendra Nagar में, कुत्ते, गाय।
जानवर जी, जानवर कुत्ते, कुत्तों की, हाँ, कुत्ते, गाय, क्योंकि वो उनका भी कोई आने जाने का वो कौन निकालेगा, कैसे कहाँ करेगा, वो सब पानी भर गया और सब के सब उसमें ट्रैप हो गए वो लोग।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और ट्रैप होने की वजह से वो सब हुआ और वो सब भी चारों तरफ फैल गया वो सब। तो उस स्थिति में और उस परिवेश में हम लोग इतना दिन तक झेलते रहे और तबाही का आलम रहा। वो मंजर जो है वो आँख के से ओझल होता नहीं है।
हमारी पत्नी है, उनको ऑक्सीजन पे रहना होता है और ऑक्सीजन का मशीन है घर में रखा हुआ।
जी।
अब हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या थी कि कैसे हम उनका जान बचाएं।
हम्म।
तो गॉड फॉरबिड हमारे पास अभी थोड़ी सी उनकी स्थिति बेहतर हो गई थी, जो बीमारी से वो उभर करके थोड़ा सा हुई, तो किसी तरह से उन्होंने 4-5 दिन जो है बिना ऑक्सीजन के अपना निकाला है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये ऊपर वाले की कृपा है। और जब बिजली आई है तो जान में जान आई है। अब ये सब स्थिति बनी है।
अभी राजनगर में शायद डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए कुछ कमेटी भी शायद बनी है, उसमें क्या बातें हुई?
तो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए अभी कमेटी बनी है, आंदोलन भी शुरू हुआ है, ड्रेनेज डिजास्टर एसोसिएशन बना है, उसमें दिलजीत खन्ना जी लीड कर रहे हैं, जो कि एक समाज ये एक एक्सप्रेशन उनका एक संस्था है एडवर्टीजमेंट का, तो उसके वो मालिक हैं और उन्होंने आंदोलन वो लीड कर रहे हैं और सारे Rajendra Nagar के निवासी जो हैं सब उसमें भाग ले रहे हैं, सब लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं।
अभी मीटिंग भी हुई थी। जी। हम्म। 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 हम्म।
अगल बगल आसपास के भी जो स्लम एरिया के लोग हैं जो इफेक्टेड हुए, जिनका बहुत सारा नुकसान हुआ, घर के घर बर्बाद हो गए, किसी के पास कुछ है ही नहीं है, जो भी था सब वॉस्ट ऑफ हो गया। तो ऐसे लोग सब जुट करके अभी हाल में पिछले रविवार को एक आंदोलन, एक मीटिंग हुई, आंदोलन हुआ, प्ले कार्ड्स हम लोगों ने इस्तेमाल किया, जिसका जिसका इसमें भागीदारी है वो रिजाइन करे, गद्दी पद छोड़े। और फिर हम लोग वहाँ गए डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब के घर पे, वहाँ जाके अपना आक्रोश व्यक्त किया गया कि आपके रहते Rajendra Nagar में हम लोगों की ये दुर्दशा है और इस एरिया के पार्षद जो है वो बगल में रहती हैं प्रमीला वर्मा जी, हमारे जो नगर के यहाँ के जो एमएलए हैं विधायक अरुण कुमार सिन्हा जी, वो सब इसी एरिया में रहते हैं और इस एरिया का यह दुर्दशा, इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति और क्या हो सकती है।
जी।
और Rajendra Nagar का जो मैटर है, जो जल जमाव है, वो तो अब सारे जग जाहिर हो गया है। बीबीसी, सीएनएन सब ने ये दिखाया, हिंदू अखबार में भी छपा है, सारे जगह में सब जगह से ये आ रहा है कि ये किस तरह का, मतलब 1975 की बात करें तो ऐसी स्थिति नहीं थी। उस समय भी नाव चलते थे और रसद जो है खाने पीने का चीज़ आकर के देता था। आपके पास ऑप्शन था कि आप उसको खरीद भी सकते हैं, वो खरीदने के लिए आपको वो देते थे, आपको आलू चाहिए या जो भी खाने पीने का सामान चाहिए था वो देते थे। बिजली 1 मिनट के लिए नहीं गई थी उस समय 75 के बाद। लेकिन इस बार तो बिजली चली गई, पानी ज़रूरत से ज़्यादा घर में घुस गया, 6-6 फीट पानी। आप सोच सकते हैं स्थिति, इसमें आदमी का जान बचना कितना मुश्किल होता है। तो ये स्थिति है
हेलीकॉप्टर से जो राहत सामग्री गिराया गया, क्या आपके यहाँ भी गिराया गया?
सर। मेरे यहाँ, हम लोग के यहाँ राहत सामग्री नहीं गिराया गया। हम लोग छत पर जाते ज़रूर थे और हाथ भी हिलाते थे कि भाई थोड़ा इधर भी, लेकिन वो दिखता नहीं था।
हम्म। जी। हम्म।
वो सिर्फ एक डायरेक्शन में जाता था, इधर से ऐसे लेफ्ट साइड में जा करके उधर 6 नंबर के आगे वो कुछ ड्रॉप करता था।
हम्म। हम्म।
फिर इधर मैंने देखा था एक दिन वहाँ चरखा समिति के बगल में कहीं पर ड्रॉप किया था, और कुछ ड्रॉपिंग जो है उसका बेवजह जहाँ तहाँ पानी में गिरा के वो भाग गया था, तो वो कोई रेलिवेंट ड्रॉपिंग नहीं हुआ और उससे कुछ कुछ नहीं था।
हम्म।
मैंने बाद में सुना कि चूड़ा और गुड़ का पैकेट वो ड्रॉप और सड़ा हुआ आलू भी, तो वो तो सिर्फ खाना पूर्ति किया गया, वो कुछ रस्म अदायगी हुई।
और सुनते सड़ा हुआ आलू भी। हम्म। मतलब रस्म अदायगी हुआ, एक ही दिन शायद बटा था, 2 दिन।
दो दिन हुआ है, 2 दिन हेलीकॉप्टर का ड्रॉपिंग हुआ था बस, उसके अलावा कुछ नहीं।
हाँ हाँ। बस।
जो भी कुछ किया तो ये स्वयंसेवी संस्थाओं ने किया, उसमें आपको रिलायंस फाउंडेशन ने किया, हमारे जो दैनिक भास्कर का एक दिन टीम आया था, प्रभात खबर का भी टीम आया था, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन से भी कुछ बटा था, और हमारे जो
हम्म। हम्म। प्रभात खबर का भी था। हम्म। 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 एक आरटीआई एक्टिविस्ट संतोष कुमार है, उन्होंने भी बहुत जगह घूम घूम करके मदद किया है।
हाँ कुछ ऐसे थे हमारे INTUC के जो प्रेसिडेंट है CP Singh Chandra Prakash ji, वो भी बेचारे बहुत राहत सामग्री उन्होंने भी बांटा था।
हम्म। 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 पप्पू यादव ने भी बढ़ चढ़ के।
हाँ, पप्पू यादव ने तो बढ़ चढ़ के बहुत पूछ पूछ करके देना, वो JBC machine में घर घर में जा कर के वो उन्होंने किया, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी। घर घर। हम्म।
और एक जो होता है ना अंदर से एक मतलब सहायता करना या सेवा करने का जो है वो देखने को मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
NDRF भी सामग्री बांटता था, लेकिन उन लोगों का रवैया ठीक नहीं था।
हाँ,
हाँ, कभी अब आप मांगते रह गए, वो लोग चला गया, सुना नहीं।
मतलब उतना ये नहीं था, मतलब कि मानव सेवा के प्रति सेवा भाव नहीं था उसमें,
हाँ, मानव सेवा भाव नहीं था। ये लगता है कि उनके ट्रेनिंग पार्ट का कुछ कमी है, तो उनको ट्रेनिंग होना चाहिए, क्योंकि NDRF का काम सिर्फ रेस्क्यू करना नहीं है, अगर उनको कुछ मदद पहुंचानी है तो वो सेवा भाव होना चाहिए, वो अटैचमेंट होना चाहिए, टच होना चाहिए।
कमी है। जी जी। हम्म।
अब वो नहीं है तो फिर ऐसे हाथ दिलाने से, ड्यूटी पूरा करने से नहीं होता।
आपके एरिया में नाव आई थी?
ना वही थी, NDRF वाले घूम रहे थे, SDRF, NDRF, लेकिन वही रवैया वही था, कोई हेल्पिंग नहीं।
हम्म। हम्म। कोई हेल्प नहीं मिला? हेल्प।
वो रेस्क्यू कुछ लोगों को किया जो लोग आने जाने कर रहे थे, उनको जिनको निकलना था, बाहर जाना था, उनके लिए तो मदद किया, लेकिन जहाँ तक सामग्री वितरण का सवाल था उसमें बहुत बढ़ चढ़ के और अच्छे तरीके से नहीं किया।
हम्म। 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 बहुत बहुत धन्यवाद एडवोकेट BK Sinha ji, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी और अपना दर्द जो है वो दर्शकों से शेयर किया। ये जो जल जमाव था 2019 का, इसमें कैसे आपने 3 सप्ताह तक गुजारा, लगता था काला पानी और बदबू जैसा ये बदबूदार पानी, और भगवान का नाम लेकर के किसी तरह से आप अपनी पत्नी सहित रहे यहाँ। यह सुनकर भी मुझे बहुत दुख होता है कि ऐसा स्थिति राजधानी वासियों को झेलना पड़ा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
जी जी। हाँ। जी।